इसराइल हमास युद की वज़ा से यमन का हूती इसराइली सेना को राफा में रोकने के लिए लगातार आरब सागर, हिंद महा सागर और लाल सागर में इसराइल और अमेरिकी जहाजों पर हमले कर रहा है इसके अलावा हूती लाल सागर से सीधे इसराइल के इलट शहर पर कई ड्रोन्स और मिसाइल हमले कर चुका है हानक इन में से अधिकतर हमलों को इसराइल और उसके सहयोगी देशों की सेनाओं ने नाकाम कर दिया है लेकिन अब हूती ने एक बार फिर से इसराइल पर हमला किया है हूती का कहना है कि उसने इसराइल के कबजे वाले फिलिस्तीन यानी इलट पर एक बैलेस्टेक मिसाइल दागी है हूती ने इसे फिलिस्तीन बैलेस्टेक मिसाइल का नाम दिया है हूती का कहना है कि उसने ये मिसाइल कबजे वाले फिलिस्तीन में इसराइली सैने टार्गेट के खिलाफ तैनात की है हूती के प्रवक्ता याया सारी का कहना है कि ये मिसाइल उमाल रश्रश में मिलिटरी टार्गेट पर दागी है पिरोब अियाँ प्सकाल, पर इलो पलुमिया इंपतार उस्वाल, इतलू पलुमिया इन खौन एीत त जनूबी फिलस्तीन मुष्टला वधाली को लेकर इस्राइली सेना का भी बयानाया है इस हमले को लेकर आईडिय अफ का कहना है कि 3 माई 2024 को लाल सागर में यमन की तरफ से एक बैलेस्टिक मिसाइल इलत की तरफ दागी गई थी जिसे इस्राइल के लॉंग रेंज एरो एर डिफेंस सिस्टम ने मार गिराया था आईडिय अफ का कहना है कि ये मिसाइल हूती द्वारा दागी गई थी जिसे एरो एर डिफेंस सिस्टम ने इंटरसेप्ट कर लिया था इस्राइली सेना का कहना है कि एक जमीन से जमीन पर वार करने वाली मिसाइल से भूती की मिसाइल को मार गिराए गया है हाला कि इस हमले को लेकर इलट में हवाई हमले के सायरन भी बजबुठे थे और इस हमले को लेकर सोशल मीडिया पर एक वीडियो भी वाइरल हो रहा है जिसमें एरो एर डिफेंस सिस्टम की मिसाइल का धुआ आसमान में नज़र आ रहा है बताय जा रहा है कि ये वीडियो इलट इलाके का है हाला कि ये पहली बार नहीं है जब हूती ने इरान पर हमला किया हो इससे पहले भी हूती ने इसराइल पर कई बेलेस्टिक क्रूज मिसाइले और ड्रोन फायर किये है हाला कि इन में से अधिकतर हमलों को इसराइली एर डिफेंस सिस्टम ने इंटरसेप्ट करना काम किया है